दोस्तों, Maruti Suzuki India limited Bharat में अपनी छोटी गाड़ियों को लेकर खासा फ़ेमस है और मारुति Suzuki इंडिया लिमिटेड जल्दी ही इसी कड़ी में इंडियन मार्केट में अपने ब्रांड की सबसे छोटी और सस्ती कार उतारने की तैयारियों में जुट गई है। टाटा नैनो और ह्युंडई इऑन जैसी इकोनॉमिक और फ्यूल एफिशिएंट कार के मुकाबले में मारुति Suzuki इंडिया लिमिटेड अपने लोकप्रिय मॉडल ऑल्टो से भी सस्ती कार सर्वो को भारत में लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। तो आज हम इसी कार के बारे में आपको पूरी डिटेल देने वाले हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और कोई भी अपडेट मिस ना करने के लिए बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। वेल, मारुति से जुड़े सूत्रों की अगर हम मानते हैं तो लगातार बढ़ते हुए कंपटीशन को देखते हुए कंपनी इस कार को जल्दी से जल्दी लॉन्च करना चाहती है और ये भी उम्मीद लगाई जा रही है कि इसकी कीमत बहुत ही कम रखी जाएगी। मारुति इस कार के ज़रिए अपनी बेहद लोकप्रिय मॉडल मारुति 800 की भरपाई करना चाहती है, जो कि भारत की पहली बजट कार मानी जाती है। सबसे पहले इसकी इंजन क्षमता और पार की मैं बात करूँ तो सर्वो में 0.7 लीटर 660 सीसी का पेट्रोल इंजन इस्तेमाल किया गया है। 60 बीएचपी की पार वाली इस कार का माइलेज 30 किलोमीटर प्रति लीटर से भी अधिक होने का दावा कंपनी द्वारा किया जा रहा है। मारुति ने सर्वो में एडवांस्ड वेरिएबल वैल्यू टाइमिंग यानी कि वीवीटी तकनीक का इस्तेमाल किया है, जो कि सर्वो को अधिक माइलेज प्रदान करेगी। एक साधारण परिवार के मुताबिक बूट स्पेस युवाओं को काफ़ी आकर्षित करता डिज़ाइन और चटकीले मेटालिक रंगों में उपलब्ध इस कार का भारतीय कार मार्केट में बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा है। हालाँकि आपको मैं ये भी बता दूँ कि कंपनी ने अभी तक ये साफ़ नहीं किया है कि इसके कितने मॉडल बाज़ार में उतारे जाएँगे। लॉन्च डेट की अगर मैं बात करूँ तो कंपनी इस कार को अगले साल 2022 तक इंडियन मार्केट में उतारने का प्लान कर रही है। ये मॉडल फ़िलहाल जापान में उपलब्ध है और भारतीय बाज़ार में सर्वो की लागत कम करने के लिए मारुति इसमें कुछ फीचर्स को कम कर सकती है। सर्वो हैचबैक क्लास में आती है और इसमें चार से छह लोगों के बैठने की क्षमता है। इसमें डिक्की सहित पाँच दरवाजे रखे गए हैं। अब इसकी कीमत की मैं बात करूँ तो इसका शुरुआती मूल्य एक लाख अस्सी हज़ार से लेकर तीन लाख पचास हज़ार रुपए के बीच इसकी कीमत रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। तो आपको कैसी लग रही है ये गाड़ी और क्या आप भी सर्वो को खरीदने का प्लान कर रहे हैं? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आपको कैसे लगते हैं हमारे वीडियोस ये भी बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही ऑटो न्यूज़ मिस ना करने के लिए फटाफट से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।